नमस्कार दोस्तों, आपका इस वीडियो में स्वागत है। मेरा नाम है कृतिका और आज हम आगे बढ़ रहे हैं हिमाचल प्रदेश के Current Affairs के साथ में। सो, जैसा कि मैं हमेशा बताती हूँ, हिमाचल के किसी भी एग्जाम की तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो वहाँ पर एचपीजीके का एक इंपॉर्टेंट पोर्शन पूछा जाता है जिसमें आपके Current Affairs भी आते हैं। उसके अलावा क्वेश्चंस जो थोड़ा सा करंट इवेंट्स में हमने डिस्कस किए हैं उसके ऊपर ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब हिमाचल के Current Affairs का कोई भी एक सोर्स नहीं है। अगर आप कोई मैगज़ीन को फॉलो करते हैं, किसी चैनल को फॉलो करते हैं, तो वहाँ पर भी नेशनल और इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के जो Current Affairs हैं वो मिक्स हो ही जाते हैं। यहाँ पर हम सिर्फ हिमाचल के Current Affairs प्री और मेंस दोनों ही पर्सपेक्टिव से डिस्कस करते हैं। तो आज हम मार्च लास्ट वीक के Current Affairs यहाँ पर देखने वाले हैं। इन लेक्चर्स को रिवाइज करने के लिए इनका पीडीएफ डाउनलोड करना ज़रूरी है जो आपको हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पर मिलता है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। यहाँ पर आपको स्टडी मटेरियल सेक्शन में ये जो पीडीएफ्स हैं ये मिल जाएंगे। वहाँ पर हिमाचल का इकोनॉमिक सर्वे है, बजट है, उसके अलावा फ्री पेड दोनों ही लेक्चर्स क्लासेस आपको देखने को मिलते हैं। So do check it out once, right. आज इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, तो सबसे पहले कुछ प्रीलिम फैक्ट्स देखेंगे, जैसे कि कुछ रैंकिंग्स हैं आपकी, टीबी में रैंकिंग है, then is आपका अर्बन लाइवलीहुड मिशन है, इसमें हिमाचल को रैंकिंग दिया गया, कुछ एमओयू साइन किए गए हैं, वाटर डे हमने मनाया, तो इनके कुछ प्री फैक्ट्स बनते हैं जिनको आज हम देखेंगे। फिर आते हैं आपके मेन्स के, बीबीएन जो आपका बद्दी बरोटी वाला नालागढ़ है, वहां पर पहला एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग स्टेशन लगाया गया है, Cinnanmon Cultivation शुरू करने वाले हैं, जीएस थ्री के ये टॉपिक्स रहते हैं। एंड फाइनली जो टी प्लांटेशन है उसके कुछ चैलेंजेस के बारे में आज हम देखेंगे और पढ़ेंगे। तो आखिरी तक वीडियो को देखना है ताकि कोई भी टॉपिक जो है आपका यहाँ पर छूटे ना। शुरू करते हैं सबसे पहले पहली न्यूज़ के साथ में, that is international award दिया गया नूरपुर ब्लड डोनर्स क्लब को। तो जैसे इसका नाम है, इन्होंने इस डायरेक्शन में काफ़ी टाइम से ये काम कर रहे हैं और इनको इंटरनेशनल लाइफ सेवर अवार्ड यहाँ पर दिया गया। उसके अलावा इनको national forum of artist and activist ने भी सम्मानित किया है with world book of record London. तो ये आपका एक फैक्ट यहाँ पर बन जाता है। नेक्स्ट न्यूज़ आती है हमारी Himachal best in TB eradication. तो ट्यूबरकुलोसिस में हिमाचल को एक यहाँ पर बेसिकली टॉप रैंकिंग में लाया गया। तो ऐसा नहीं है कि ये पहली बार हुआ है, ये चौथा साल है जब मतलब रो में हिमाचल अच्छा इसमें परफॉर्म कर रहा है। तो एक नेशनल ट्यूबरकुलोसिस एलिमिनेशन प्रोग्राम है जिसमें हम कह रहे हैं कि आने वाले सालों में हम जो कंट्री है उसको टीबी फ्री बनाने वाले हैं। इसी में हमारे जो सीएम है वो कहते हैं हम अपने स्टेट को, हिमाचल को पहला टीबी फ्री स्टेट यहाँ पर बनाना चाहते हैं। इसी की वजह से काफ़ी सारी डायरेक्शन में काम किया जा रहा है। हमारे पास में एट डिस्ट्रिक्ट्स को सिल्वर मेडल दिए गए, और आपके थ्री को ब्रोंज मेडल दिए गए। तो ये किस चीज़ के ऊपर डिपेंड किया कि टीबी का जो रिडक्शन है, इंसिडेंस के रिडक्शन है, वो कितना कम हुआ है। अगर 20 टू 40 परसेंट रिड्यूस किया है तो सिल्वर मेडल, और अगर 20 से कम किया है तो आपका ब्रोंज मेडल यहाँ पर दिया गया। अगर ट्यूबरकुलोसिस की हम बात करें तो ये एक इन्फेक्शियस डिजीज़ है which is caused by mycobacterium tuberculosis. ये आपके लंग्स को अफेक्ट करता है। इसका ट्रीटमेंट अक्सर आपने सुना होगा, डॉट्स हम जिसे कहते हैं, directly observed treatment short term. तो अक्सर आपने सुना होगा कि आपके अमिताभ बच्चन जी आते हैं और वो कहते हैं कि डॉट्स का प्रोग्राम जो है बीच में नहीं छोड़ना है। अभी इसका क्या मतलब है? तो जब हम इसके ट्रीटमेंट की बात करते हैं, ये छः महीने का कोर्स रहता है, दो फेजेस में होता है। पहला फेज़ आता है आपका दो महीने का, जिसको इंटेंसिव फेज़ कहते हैं, जिसमें फर्स्ट लाइन ऑफ ड्रग्स जो आपकी मेडिसिन है वो दी जाती है। फिर दूसरा फेज़ आता है चार महीने का, इसको कॉन्टिन्यूस फेज़ कहते हैं और इसमें सेकेंड लाइन ऑफ ड्रग्स आपको दिया जाता है। तो यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट निकल कर आता है जो आपका multi anti microbial drug resistance है। इसका क्या मतलब है? जैसे कि आपको ये सेकेंड फेज़ के बाद अच्छा लगना शुरू हुआ, दैट यू फील बेटर, और आपने वो कोर्स जो है बीच में ही छोड़ दिया। इसकी वजह से क्या होगा, जब आपका टीबी अगर आपको नेक्स्ट टाइम होता है, डेवलप होता है, तो आपको ये first line of drugs affect नहीं करेगा। जो ये आपका बैक्टीरियम है ये इसके खिलाफ रेजिस्टेंट हो चुका होगा, जिसकी वजह से आप सीधे ही सेकेंड लाइन ऑफ ड्रग्स पे आएंगे। इसी की वजह से आपके अलग अलग टाइप के टीबी बाहर आए, जैसे कि आपका मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट है, एक्सट्रीमली ड्रग रेजिस्टेंट टीबी है, then is mono resistant TB या पॉली रेजिस्टेंट टीबी। तो ये जो आपका नेशनल टीबी एलिमिनेशन प्रोग्राम है, इन सारे ट्यूबरकुलोसिस की एलिमिनेशन के लिए यहाँ पर चल रहा है कि बाय 2025 हम क्या चाहते हैं कि टीबी को फुल्ली एलिमिनेट यहाँ से कर दिया जाए। इसका नाम पहले revised national tuberculosis control programme हुआ करता था। अब सबसे पहले वो अमिताभ बच्चन जी भी आते हैं तो क्या करते हैं, हम लोगों में अवेयरनेस यहाँ पर लेकर आना चाहते हैं कि किस तरीके से टीबी को यहाँ पर वो क्योर कर सकते हैं, अपना ध्यान रख सकते हैं, अपनी डाइट का ध्यान रख सकते हैं। निक्षय पोषण योजना है, देन इज़ आपका टीबी मुक्त भारत अभियान। इस तरीके से यहाँ पर बहुत सारे प्रोग्राम्स इस डायरेक्शन में चलाए गए हैं। तो ये तो मैंने आपको थोड़ा मेन से टच करके बता दिया, अदरवाइज आपका जो प्री का यहाँ पर फैक्ट था वो क्या था कि टीबी हिमाचल जो है वो टॉप रैंक किया है। नेक्स्ट न्यूज़ है हमारा वर्ल्ड वाटर डे मनाया गया नौनी यूनिवर्सिटी में। तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है, ट्वेंटी सेकेंड मार्च को क्या मनाया जाता है, वर्ल्ड वाटर डे। इंपॉर्टेंट क्या है, इसका थीम क्या था, तो थीम है आपका ground water making the invisible visible. तो ग्राउंड वाटर जो है इस बार मेन फोकस इसका था।
आगे बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। तो नेक्स्ट न्यूज़ है India's first ever S A I N C O E for M T B and M B M X to be set up in Shimla. तो सबसे पहले एक एक करके सब कुछ देख लेते हैं। तो एक आ गया आपका sports authority of India, India का पहला sports authority of India national centre of excellence खोला जा रहा है for M T B. M T B है आपका mountain terrain biking and M B X that is bicycle motor cross. तो अब यहाँ पर हल्का सा आइडिया मैं आपको देती हूँ। ये जो हम माउंटेन टेरेन बाइकिंग की बात करते हैं, माउंटेन्स में बाइसाइकिल जो है चलाई जाएगी, इस ये एक अलग से डिसिप्लिन, स्पोर्ट्स का एक इंपॉर्टेंट डिसिप्लिन यहाँ पर है जो अभी हम कह सकते हैं कि हमारी कंट्री में ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं किया गया है। So that is the first time जब स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने इसको शिमला में इस्टेब्लिश करने की बात की है ताकि इसको एक्सप्लोर किया जाए और हम आने वाले टाइम में इसको टूरिज़्म की तरह या बड़ी जो वर्ल्ड चैम्पियनशिप्स हैं वो यहाँ पर ऑर्गेनाइज कर सकें। इसके लिए जो स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट है और जो यूथ सर्विसेज हैं वो कोलैबोरेट कर रहे हैं हिमाचल में और एक अच्छा वेन्यू बनाना चाहते हैं वर्ल्ड चैम्पियनशिप्स के लिए आने वाले टाइम में। तो बेसिकली ये बात हो रही है जो आपका माउंटेन टेरेन बाइकिंग है उस डिसिप्लिन को एक्सप्लोर करने के लिए। यहाँ पर काफ़ी सारा जो फंड है यहाँ पर दिया जाएगा इसको, वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर है आपके जो ओलंपिक लेवल के ट्रैक्स बनाने हैं, जो बहुत सारे बच्चे हैं ताकि वो यहाँ पर आएँ, इसमें पार्टिसिपेट करें और बहुत सारी जो आपकी सर्विसेज हैं वो यहाँ पर दी जाएगी। लाइक इंटरनेशनल अगर हम चाहते हैं यहाँ पर वर्ल्ड चैम्पियनशिप हो तो आप इमेजिन कर सकते हैं उस तरीके की फैसिलिटीज़ हम यहाँ पर लाना चाहते हैं। तो Shimla is has emerged as a preferred choice for this national centre of excellence. So next हमारी न्यूज़ आती है Lahaul to have avalanche warning system. तो सबसे पहले हिमाचल एक हिमालयन स्टेट है जिसकी वजह से ऑलरेडी जो या नेचुरल डिजास्टर्स के लिए प्रोन है, चाहे वो आपके अर्थक्वेक हैं, लैंडस्लाइड्स हैं, एवलांच हैं, तो उसके लिए Early Warning Systems यहाँ पर टाइम टू टाइम डेवलप किए जाते हैं, इस डायरेक्शन में काम किया जाता है। तो एवलांच क्या होते हैं जी? तो सबसे पहले जो एक बड़ा सा स्नो का मास है वो अचानक से लूज हो जाता है और उसकी डिटैचमेंट हो जाती है। इसकी वजह से हमें बहुत सारे लॉसेस देखने को मिलते हैं। स्पेशली अटल टनल के खुलने की वजह से क्या हुआ है, मनाली और लाहौल की कनेक्टिविटी ज़्यादा बढ़ गई है, there are like more people going there. उसकी वजह से क्या होता है, जो लॉस का एक थ्रेट है, बेसिकली अगर लॉस होगा तो यहाँ पे थोड़ा नहीं होगा अभी, सिंस ये इनहेबिटेड नहीं है, there are lot of people going, है ना। तो इसकी वजह से आ, हमें ये Early Warning System यहाँ पर बनाना ज़रूरी है। यहाँ पर ये आपका जो डीआरडीओ है वो सेटअप करने वाले हैं with defence geoinformatics research establishment, वो स्पेशली लाहौल में ही इसको यहाँ पर करने वाले हैं।
ऑब्जर्वेटरी खोली जाएगी, बहुत सारे पैरामीटर्स को डेटा कलेक्ट किया जाएगा, आपका सर्विस सरफेस का टेम्परेचर है, जो आपकी फ्रेश स्नो कितनी है, स्नो डेंसिटी कितनी है, ये सारी चीज़ों के साथ में एक क्रूशल यहाँ पर फोरकास्टिंग की जा सकती है एवलांच को कि अकरेंस के ऊपर। बाद में जो है ह्यूमन ट्रेजेडी को हम अवॉइड यहाँ पर बेसिकली करना चाहते हैं कि इस तरीके की कोई भी यहाँ पर बड़ी ट्रेजेडी ना हो, उसके पहले हम एक अर्ली वार्निंग जारी कर सके ताकि लोग वहाँ से निकल जाए, राइट। तो ये है आपका पहला न्यूज़। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो आपका स्पेशली हम ऊपर देख सकते हैं आपके लाहौल एंड स्पीति आ गया, देन हम किन्नौर है, कुल्लू है, चंबा है, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी में एवलांच हमें देखने को मिलते हैं। सो यहाँ के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं हमारी NIPER knowledge partner for Solan medical device parks. तो ये तो हम जानते हैं कि सोलन आपका एक बहुत ही इंडस्ट्रियल एरिया है हिमाचल में, उनका एक पार्टनर, नॉलेज पार्टनर यहाँ पर उनके बने हैं NIPER, that is National Institute of Pharmaceutical Education and Research Mohali. ये इस, इनकी बहुत सारी एक्सपर्टीज़ हैं, ये बहुत तरीके से हेल्प कर सकते हैं स्टेट को मेडिकल डिवाइसेस पार्क खोलने के लिए। तो हम बहुत सारे बल्क पार्क खोलना चाहते हैं, यानी कि फार्मास्यूटिकल्स वाला जो एरिया है उसमें ये यहाँ पर नॉलेज पार्टनर की तरह काम करेंगे। और यहाँ पर एक centre for excellence in the medical device park भी खोला जाएगा, एस्टैब्लिश किया जाएगा। अभी मैं इस टॉपिक में ज़्यादा नहीं घुसने वाली हूँ क्योंकि इंडस्ट्रीज़ एक बहुत बड़ा टॉपिक है हिमाचल में, या हम कह सकते हैं जब आप पढ़ने वाले हो इसके बारे में। मैंने इंडस्ट्रियल पॉलिसी भी डिस्कस की थी, उसको आप पढ़ सकते हो। इसमें बहुत सारी चीज़ें, अब ये इंडस्ट्रियल एकेडमिक एकेडमिया लिंकेज क्या है, ये बहुत सारी बातें हैं। आज इसको हम यहीं तक छोड़ने वाले हैं। अगर आप और जानना चाहते हैं do let me know, फिर से भी पढ़ लेंगे, या फिर ये इंडस्ट्री इंडस्ट्रियल जो पॉलिसी है आपकी राइजिंग हिमाचल में आई थी, इसको आपने एक बार देख लेना है, then you will have more clearer knowledge. ठीक है जी, तो आगे बढ़ते हैं। Himachal excels in urban livelihood mission. तो हिमाचल ने फिर से इसमें बहुत अच्छा रैंक किया है। तो ये भी अगेन पहली बार नहीं है, इससे पहले भी इसने अच्छा रैंक किया है in the category among ten states in north east and Himalayan region. जो आपका ये अर्बन लाइवलीहुड मिशन है, इसमें ये तीसरा साल है और ये किस डायरेक्शन में काम करता है, तो ये सोशल एंड इकोनॉमिकल डेवलपमेंट की बात करता है अर्बन पुअर जो लोग हैं। इसके बहुत सारे तरीके हैं, जो भी आपकी पॉवर्टी है उसको कम करना है, improvement in their livelihood for sustainable basic basic necessities of life जो है उनके पास में हो, सर के ऊपर शेल्टर हो एंड जो भी उनके लाइवलीहुड कंसर्न्स हैं उनके ऊपर इसमें काम किया जाता है। इसका नाम है क्या है? दीनदयाल अंत्योदय योजना, जिसको हम नेशनल अर्बन लाइवलीहुड मिशन के नाम से जानते हैं। तो हिमाचल इस डायरेक्शन में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। बहुत सारे जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं वो बनाए गए हैं, इंडिविजुअल यूथ है उसको टाइम टू टाइम ट्रेनिंग और उसको सर्टिफाई भी यहाँ पर किया जाता है। तो Himachal is doing great. Next हमारा ये भी एक प्री का ही फैक्ट है, एमओयू साइन किया गया है लेमन ग्रास फार्मिंग के लिए। तो ना हम हमेशा, मैं बोलती हूँ जी एस थ्री आपका मेंस के लिए भी ज़रूरी है, एक लंबी सी लिस्ट है क्योंकि पालमपुर जो है वो है बहुत ही इंटरेस्टेड अलग अलग एग्रीकल्चरल एडवेंचर करने के लिए हम कह सकते हैं, है ना। तो वो क्या करते हैं, बहुत सारे नए नए प्लांट्स लेके आते हैं। हमारी एक बड़ी सी लिस्ट है जिसमें मंक फ्रूट है, ड्रैगन फ्रूट है, सैंडलवुड फार्मिंग हम लोग कर रहे हैं, गुच्छी मशरूम उगा रहे हैं और क्या क्या उगाते हैं, आ, हींग हो गया, सैफरन हो गया, है ना। उस लिस्ट में आपने एक क्या जोड़ देना है, लेमन ग्रास। स्पेशली जब हम एरोमेटिक प्लांट्स की बात करते हैं तो ये एक इंपॉर्टेंट प्लांट है। अब यहाँ पर आपका प्री फैक्ट क्या बनता है, जितने भी मैंने आपको चीज़ें बताई ये पालमपुर अकेले कर रहा है, जो आपका हिमालयन बायो रिसोर्स टेक्नोलॉजी है सी एस I R, ये अकेले कर रहे हैं। लेकिन इसमें लेमन ग्रास में इन्होंने एक एम ओ यू साइन किया है Dev Surya Himalayan organic private limited के साथ में। तो ये दोनों यहाँ पर इसको जो है इसके ऊपर काम करेंगे। आपके 1200 फार्मर्स को इंक्लूड इसमें किया जाएगा, 336 एकर्स को एम किया जा रहा है कि इसमें कवर किया जाए। तो यहाँ पर हाई वैल्यू के जो एरोमेटिक क्रॉप्स हैं उनको उगाया जाएगा। तो कुछ जेनेरिक पॉइंट्स रहते हैं, ये भी मैंने एग्रीकल्चर वाले चैप्टर में अच्छे से डिस्कस किया है, लेकिन फिर भी मैं थोड़ा आइडिया बता देती हूँ कि अगर आपको इसमें कोई भी क्वेश्चन पूछा जाता है किसी भी नई कल्टीवेशन के ऊपर, तो कुछ चीज़ें सेम रहती हैं। जैसे कि हम फार्मर्स को हेल्प करना चाहते हैं, हम उनको सोशियो इकोनॉमिकली डेवलप करना चाहते हैं, और ये जो चीज़ें हैं जितनी भी हम लोग उगाने की कोशिश कर रहे हैं ये अक्सर इंपोर्ट की जाती हैं। तो इससे क्या होगा, सेल्फ रिलायंस बनेगा और स्पेशली हिमाचल जो है अपने आप में यहाँ पर ग्रो करेगा। तो ये हो गई आपकी लेमन ग्रास की। ये आपका C S I R aroma mission के अंडर आता है। आपका ये मेंस में अलग से टॉपिक मेंशन किया गया है, तो ये इसके फ़ायदे रहते हैं। स्किल डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ हैं, एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट है, वैल्यू एडिशन इसका फार्मर्स के लिए होता है, और अगर आप इसमें रिसर्च करना चाहते हैं तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जनरेशन भी यहाँ पर किया जा सकता है। इसी के साथ में आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। ये है आपका सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड। इनको आपका global C S R excellence and leadership award दिया गया। किसने दिया? वर्ल्ड सी एस आर कांग्रेस ने। तो it was presented by United Nation Conference on Trade and Development in Mumbai. तो सी एस आर क्या होता है? इसको कहते हैं कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। कुछ चीज़ें जो अपना वो प्रॉफिट कमा रहे हैं उसके अलावा वो कुछ ऐसी चीज़ों में लगाते हैं जो लोगों को हेल्प, जो वहाँ की सोसाइटी को हेल्प करता है। वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझते हैं और कुछ रिसोर्सेज वहाँ पर प्रोवाइड करते हैं। तो वैसे ही यहाँ पर जो आपका सतलुज जल विद्युत निगम है उसने education, health, sanitation, women and child care, बहुत सारे एरियाज़ में एक अच्छा खासा अमाउंट लगाया सी एस आर एक्टिविटीज़ में, एंड इसी के लिए इनको यहाँ पर ये अवार्ड दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, मेंस का टॉपिक आ गया। BBN hub gets Himachal first air quality monitoring station. Air quality जैसा हम देखते हैं, एयर क्वालिटी को काफ़ी ज़्यादा तवज्जो आने वाले दिनों में दिया जाता है। तो स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने क्या देखा कि ये जो इंडस्ट्रियल एरिया है, बद्दी बरोटी बरोटी वाला नालागढ़, ये है बहुत ही ज़्यादा क्या पोल्यूशन यहाँ पर बहुत ज़्यादा है और एयर की क्वालिटी को देखना ज़रूरी है। तो यहाँ पर ये एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग स्टेशन जो है एस्टैब्लिश किया गया, यहाँ पर स्टेट का ये पहला बनाया गया। ये क्या क्या चीज़ें मेजर करता है, बहुत सारे पैरामीटर्स हैं। पार्टिकुलेट मैटर 2.5 है, 10 है, nitrogen dioxide, sulphur dioxide, ozone, ammonia, carbon monoxide and benzene. इन सब के ऊपर ये बहुत सारे पैरामीटर्स को देखकर इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है और रियल टाइम बेसिस पे बताता है कि एयर की क्वालिटी कैसी है। तो आपका एक हम जानते हैं नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम, इसको किया गया था आपका 2019 में, यहाँ पर Ministry of Environment Forest Climate Change ने इसको लॉन्च किया। तो इसमें इन्होंने क्या कहा कि आने वाले 2024 तक हम लोग जो आपका पार्टिकुलेट मैटर का वहाँ पर कंसंट्रेशन है उसको रिड्यूस करेंगे by 20 to 30 percent. Air qualities की जो आपकी सिटीज़ हैं उनकी एयर क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है, इसके लिए हमें इसको कम करना है बाय 2024। इसके लिए बेस ईयर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आपका 2017 रखा गया। जब इसमें आपकी ये प्रोग्राम में देखा गया तो इसमें बहुत सारी सिटीज़ ऐसी हैं जहाँ पर एयर क्वालिटी ख़राब थी। हिमाचल में वो कौन कौन सी थी? वो थी आपकी सुंदरनगर, परमाणु, पौंटा साहिब, नालागढ़, काला अम्ब है, बद्दी है। तो ये वाले एरिया में आपकी air quality up to the mark नहीं थी। इसके बहुत सारे रीजंस हैं, वेहिकुलर एमिशंस हैं, देन आपका industrial air pollution, air pollution from construction है, then is LPG instead of coal in restaurants, और इस तरीके के रीज़न जो आपकी बायोमास बर्निंग है उसको भी यहाँ पर इंक्लूड किया गया है। तो इसी की वजह से ये जो आपका स्टेट पोल्यूशन बोर्ड ने अभी क्या लगाया, मॉनिटरिंग सिस्टम लगाया, इसको लगाया गया है क्योंकि इन्होंने अच्छा परफॉर्म नहीं किया है आपके नेशनल क्लीनिंग एयर प्रोग्राम में। अब यहाँ पर ऐसा नहीं है कि पॉल्यूशन सिर्फ एक मिनिस्ट्री का प्रॉब्लम है, सब लोग मिलके आए, आपकी रिन्यूएबल एनर्जी की मिनिस्ट्री है, एग्रीकल्चर है, नीति आयोग, ये सब लोग मिलकर यहाँ पर क्या करना चाहते हैं, पोल्यूशन डिक्रीज करना चाहते हैं, एयर क्वालिटी को बढ़ाना चाहते हैं। तो आपको ये जो सात मैंने टाउन्स बताए हिमाचल के, ये आपको पता होना चाहिए कि they have failed to adhere the ambient air quality forms norms. तो इन्हीं को हम लोग यहाँ पर आने वाले टाइम में ठीक करने वाले हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। Cinnamon cultivation started at Barno. तो सिनेमन, वो जो बड़ी सी लिस्ट थी उसमें सिनेमन ऐड करना है। सिनेमन क्या है? दालचीनी जिसको हम कहते हैं। ये एक ट्री रहता है जिसका बार्क होता है, सबसे बाहर वाला बार्क, और इसकी कल्टीवेशन जो है ऊना में अभी शुरू की गई है। अब इनके इसके लिए जब भी हम कोई भी नई कल्टीवेशन पढ़ते हैं, सैंडलवुड है, ड्रैगन फ्रूट है, मंक फ्रूट है, इनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट की लोकेशन रहती है। सबसे पहले ऊना, बिलासपुर, कांगड़ा, हमीरपुर, सिरमौर, ये यहाँ पर उगाया जा रहा है। फिर again as I told you किस चीज़ में हेल्प करेगा? फार्मर्स की इकोनॉमी में, उनको यहाँ पर अपलिफ्टमेंट यहाँ पर होगी। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ रहती है कि इसको किस तरीके का क्लाइमेट चाहिए। तो अभी आप देख सकते हो ऊना, बिलासपुर, कांगड़ा, हमीरपुर, सिरमौर, ये आपके शिवालिक्स में हम लोग इसको लगा रहे हैं। That means इसको ह्यूमिड क्लाइमेट चाहिए और इसको थोड़ा लाइक हाई टेम्परेचर चाहिए कंपैरेटिवली। जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं तो टेम्परेचर कम होता जाता है, तो इसको हम इसी के लिए यहाँ पर उगा रहे हैं। तो 27 डिग्री एवरेज इसको टेम्परेचर चाहिए, adapt to a wide range of climatic condition, काफ़ी सारी क्लाइमेटिक कंडीशंस में यहाँ पर सर्वाइव करता है। तो इस तरीके से आपका हमें क्या देखने को मिलता है, सिनेमन। इसकी प्लांटेशन हम लोग अभी जो है शुरू कर रहे हैं, ऊना डिस्ट्रिक्ट में ये पहुंच चुकी है। अगेन कौन इसका कार्यभार अपने कंधों पर लेकर बैठा होगा, तो CSIR Palampur है। लास्ट टॉपिक आज हमारा है Himachal, no steps taken to revive Kangra tea gardens. अगर आप मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो मेंस में स्पेशली इस तरीके के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि हिमाचल के जो टी प्लांटेशंस हैं उनको क्या क्या चैलेंजेस देखने को मिल रहे हैं, डायरेक्टली पूछ लिया जाएगा। तो यहाँ पर ये छोटा सा इस आर्टिकल के माध्यम से इसको यहाँ पर बताया गया था। आर्टिकल कहता है कि जो भी आपका प्रोड्यूस है, टी का प्रोडक्शन है, वो अभी बिक नहीं रहा है। इसके क्या क्या रीजंस हैं? जो आपकी कोऑपरेटिव टी फैक्ट्रीज हैं वो बंद हो चुकी हैं या फिर वो प्राइवेट पार्टीज़ ने यहाँ पर उनको खरीद लिया है। इसकी वजह से लोगों ने टी उगाना कम कर रहे हैं और धीरे धीरे जो है यहाँ पर जो एरिया है आपका, बहुत बड़े बड़े एरियाज वो आपके अबैंडन यहाँ पर हो चुके हैं। इसका रीज़न क्या मानते हैं टी ग्रोअर्स? तो वो कहते हैं कि ये तब से हुआ जब से आपका जो टी कल्टीवेशन है ये आपका एग्रीकल्चरल डिपार्टमेंट के पास में गया। ये आपका 2008 में गया। इससे पहले इसको कौन हैंडल करता था? स्टेट का इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट। उस वक्त भी टी ग्रोअर्स इसके अगेंस्ट थे, लेकिन इसको किया गया।
एनी how जो आपका एग्रीकल्चरल डिपार्टमेंट है वो इसको अच्छे से मैनेज नहीं कर पाया, इसके डेवलपमेंट को और इसकी मार्केटिंग को नहीं देख पाया। तो यहाँ पर अभी प्रॉब्लम क्या आ रहा है? प्रॉब्लम है आपका जो सप्लाई चेन है वही नहीं बना हुआ है। यहाँ पर प्रोडक्शन अगर हो रही है तो ये जो यहाँ पर इसको कैसे मैनेज करना है वो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट उसमें फेल कर रहा है, वो नहीं हो पा रहा है। तो लोगों ने क्या किया, लोगों ने कल्टीवेशन करना बंद कर दिया और वहाँ पर कंक्रीट जंगल्स बनना शुरू हो चुके हैं। तो बेसिकली करना क्या है, टी प्लांटेशन को रिवाइव करना है, क्योंकि टी प्लांटेशन हिमाचल की बहुत ज़्यादा फेमस है और अगेन जीआई मार्क इनफैक्ट मिला हुआ है टी को, तो इसको रिवाइव हमें करना ज़रूरी है। इसके लिए प्रॉब्लम सारे पता होने चाहिए। टी इंडस्ट्री में बहुत सारे चैलेंजेस हैं, फाइनेंशियल क्राइसिस है, कोई भी जो सब्सिडी है वो ट्रांसपोर्ट के ऊपर नहीं है, लेबर्स की अवेलेबिलिटी नहीं है, क्वालिटी प्लांटिंग नहीं देखने को मिलता है, प्राइवेट सेक्टर में कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। तो इसके लिए आकर गवर्नमेंट को आगे इन चीज़ों में हेल्प जो है टी ग्रोअर्स को यहाँ पर करनी पड़ेगी। हिमाचल की अगर टी डेवलपमेंट की हम बात करें तो ये 1849 में जेमसन जो सुपरिटेंडेंट हुआ करते थे बोटानिकल गार्डन्स के, उन्होंने यहाँ पर देखा। तो उन्होंने कांगड़ा में देखा नगरोटा वैली में कि हम ना यहाँ पर टी उगा सकते हैं। तो वो चाइना टी प्लांट्स लेकर आए अल्मोड़ा से, देहरादून से। तो उन्होंने वहाँ पर जब देखा तो उनको लगा कि नहीं, यहाँ पर हम टी कल्टीवेशन शुरू करेंगे। 2005 में इसको जोग्राफिकल इंडिकेशन स्टेटस भी यहाँ पर दिया गया। करीब 6000 के पास में टी ग्रोअर्स हैं स्टेट में, जो कांगड़ा, चंबा और आपके मंडी में यहाँ पर हैं। तो अभी हमें जो है रिवाइव करने की ज़रूरत है टी प्लांटेशन को, ताकि जो ये आपका जो हम नई कल्टीवेशन कर रहे हैं उनको तो प्रमोट करना ही है, लेकिन जो हम बहुत टाइम से करते आ रहे हैं उनको भी हमें आगे लेकर चलना है। So that is it for today. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। Do like, share and subscribe and click the bell icon so that in future you don't miss any of our video. All the very best.